हेलो गाईज आज की वीडियो में हम बात करेंगे हरियाना बोर्ड एक्जाम 2022 की डेट सीट के उपर आपको पता है कि हरियाना बोर्ड अपकी बार आठ वी दस वी और बार वी की प्रिक्षा लेने वाला है तो गाईज आज की वीडियो में डेट सीट के उपर हम बात करेंगे कि date sheet कब तक आएगी और साथ ही साथ एक बड़ा doubt जो है ये है कि भाई exam है वो हमारे किस mode में होंगे ये भी बार बार आप लोग पूछ रहे हो तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा बता देंगी तो चलिए गाईज वीडियो को start कर देते हैं अगर आपने चैनल को subscribe नही किया है नए हो तो भाई कर लो तो गाईज यहां पर देखिए cbsc की ओर से 2021-22 तरके ट्रम 2 की प्रिक्षाए 26 अपरेल से offline माध्यम से होंगी अब आप कहोगे कि भाई ये तो cbsc की update है हाँ गाईज cbsc की update है लेकिन यहां पर देखिए side में भासकर न्यूजबेपर के टीम ने हरियाना बोड के बारे में भी अपडेट डाली है तो चलिए इसको जूम करते हैं और फिर मैं आपको दुछाता हो कि यहां पर क्या कहा जा रहा है सो गाइज यहाँ पर देखे हरियाना बोर्ड भी जल्द डेट सीट कर सकता है जारी सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो किलियरली बोल दिया गया है कि जल्दी ही हरियाना बोर्ड भी अपनी डेट सीट जारी कर सकता है ऐसा क्यों कहा गया है क्योंकि यहाँ पर CBSC ने जो है अपनी जो exam dates है वो जारी कर दी है ठीक है और बहुत जल्दी वो अपनी date sheet भी जारी करने वाला है तो कहीं ना कहीं यहाँ यहाँ पर जो है बासकर नुजपेपर के जो यहाँ पर team है उन्होंने हर्याना बोड की भी update यह ही आया है लेकिन जल्दी ही उनको भी लेकर schedule आने वाड़ा है तो यहाँ पर आप देख सकते हो हर्याना बोड है वो इतनी ज़्यादा लेट नहीं करने वाड़ा इन्होंने कहाए कि जल्दी ही आपकी date sheet आजाएगी ठीक है और exam से कहीं ना कहीं 20 या 25 दिन पहले date sheet आती है के बाद exam स्टार्ट हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं आप यह मान के चलो कि अर्याना बोड जो है वो पूरी planning कर रहा है कि आपके जो exams है वो March अपरेल के अंदर conduct कर वा लिये जाए ठीक है CBSी तो भाई बहुत ज़्यादा आगे चला गया है माई के अंदर चला गया है क्योंकि उसने 26 अपरेल से ही start किया है तो 26 अपरेल से लेकर पूरे माई तक चलेंगे उनके ठीक है और फिर कब उनका result आएगा भाई बहुत ही late कर रहा है वो तो लेकिन हरियाना board है जल्दी ही date date sheet आ सकती है अपनी preparation start कर दीजे ठीक है इन्होंने कोई date यहाँ पर confirm नहीं बताई लेकिन इन्होंने यहाँ पर जो है जो भीन के पास update आई हरियाना board की तरफ से उस हिसाब से लिख दिया कि जल्दी ही date sheet है वो आ सकती है ठीक है तो guys जैसे ही कोई update आएगी आपकी fix date की मैं को बता दूगा ठीक है अब बात करते हैं यहाँ पर देखे जो 8th class के हैं उनके थोड़ी late हो सकते हैं लेकिन 10th और 12th के exam है वो यहाँ पर बिल्कुल time पे होंगे जैसा उनका time है हरियाना board का ठीक है क्योंकि 10th के बाद बच्चे 11th में अपने subject select करते हैं 12th के बाद college में जा लेकिन मैं आपको confirm भी बोल दूना अगर मेरी तरब से मेरी opinion के according तो offline ही exam होंगे ठीक है अगर आप online चाहते हो तो भाई comment कर दीजिए मैं यह नहीं कहरा कि comment करने से online हो जाएंगे लेकिन इस वीडियो में आप ज़दा ज़दा comment करेंगे कि online होने चाहिए या फिर offline तो maybe अग आगे से आगे जाएगी तो आपकी भी आवाज आगे से आगे जाएगी ठीक है तो guys यह थी आज की वीडियो I hope आपको वीडियो अच्छे लगी हो और guys आप यह भी comment करके जरूर बतेए कि आपके यहां पर जो exam है वो CBSC से पहले होने चीए उसके बाद होने चीए बाद त के साथ होने चीए ठीक है तो यह भी comment करके जरूर बतेए तो यार आज की वीडियो में बस इतना ही फिर से मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भार